आज हम बनाने वाले हैं होली स्पेशल दही भल्ले। ये दही भल्ले बनाने में बहुत आसान है। आपको इसमें ना बिल्कुल दाल वाल भिगोने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि हमने इसमें दाल का इस्तेमाल ही नहीं किया है। फिर भी आप देख सकते हो कितने मस्त यहाँ पे दही भल्ले बनकर तैयार हो चुके हैं। ये दही भल्ले बनाने में आपको बस आधा घंटा लगेगा। आधा घंटे में आपका ये दही भल्ला बनकर तैयार हो जाएगा। आप देख सकते हो कितने मस्त ये दही भल्ले बनकर तैयार हो चुके हैं और खाने में भी उतने ही टेस्टी है। हेलो फ्रेंड्स, मैं वर्षा येवले मेरे चैनल पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो आज हम बनाने वाले हैं होली स्पेशल दही भल्ले। तो मैं आपको ना एक तोड़ के भी दिखाती हूँ अंदर से कितना सॉफ्ट बना है और कितना फुला फुला। आप देख सकते हो कितना मस्त यहाँ पे दही भल्ला बनकर तैयार हो चुका है और खाने में तो इतना ज़्यादा टेस्टी था, पूछो मत। चले फ्रेंड, फिर इस दही भल्ले की हम रेसिपी देखते हैं। आज हमने जो दही भल्ले बनाए हैं वो सूजी से बनाए हैं। यहाँ पे मैंने मीडियम साइज़ की डेढ़ कटोरी सूजी ली है, उसी कटोरी से मैंने पौन कटोरी दही लिया है। आप देख सकते हो ये बहुत ज़्यादा खट्टा वाला दही नहीं है, मीडियम वाला खट्टा दही है। अभी इसमें हम कुछ बाकी की चीज़ें ऐड कर लेते हैं। तो इसमें हम डाल देंगे दो हरी मिर्च छोटी कटी हुई, आधा चम्मच जीरा, चुटकी भर हींग और एक इंच अदरक का टुकड़ा कद्दूकस किया हुआ। ये सब चीज़ें हम इसमें डाल देते हैं। आपको इसमें अगर लाल मिर्च पाउडर, जीरा पाउडर भी डालनी है तो आप डाल सकते हो, जैसे और काली मिर्च पाउडर। बस जो मैंने चीज़ें डाली ना उतने चीज़ों से भी ये बहुत मस्त दही भल्ले बनते हैं। अभी इसमें मैंने डाला है स्वाद के अनुसार नमक। अभी इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड कर लेते हैं और पानी ऐड करने के बाद अच्छे से हमें ये सब मिश्रण मिक्स करके ले लेना है। तो यहाँ पे ना मैंने मिक्स करने वाला मैशर लिया था, लेकिन इससे ना अच्छे से मैश नहीं हो पा रहा है, तो इसलिए ना हमें जो बैटर है ना वो हाथ से अच्छे से मैश करते हुए लेना है। तो यहाँ पे ना मैंने अच्छे से ये सूजी हाथ से मैश करके ले ली और हमारा जो दही भल्ले का बैटर है ना तैयार हो तैयार कर लिया। आप देख सकते हो किस तरह से यहाँ पे ये मैंने बैटर तैयार कर लिया है। एकदम पतला भी नहीं है और एकदम गाढ़ा भी नहीं है, मीडियम मैंने यहाँ पे ये सूजी का बैटर तैयार कर लिया है। आप देख सकते हो किस तरह से बना है हमारा ये बैटर। बस इतना ही हमें इसको मिक्स करना है। अब इसके ऊपर ढक देना है और ढकने के बाद हमें इसको 15-20 मिनट रेस्ट करने के लिए रख देना है। जब तक हमारा बैटर रेस्ट कर रहा है तब तक अगली तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पे ना मैंने मीडियम साइज़ की एक कटोरी दही लिया है। दही को मैंने 15-20 मिनट हमने हमारी जो छाननी रही थी ना, तो वो छाननी के ऊपर दही डाल के रख दिया था। जितना भी दही का पानी है छाननी से पंद्रह बीस मिनट में निकल जाता है। तो हमें गाढ़ा दही लेना है यहाँ पे। अब दही में मैंने नॉर्मल वाली दो चम्मच शुगर डाली है, अगर आपको पीस कर डालनी हो तो वो भी डाल सकते हो। तो साथ में मैंने इसमें डाला है थोड़ा सा सेंधा नमक स्वाद के अनुसार, रेगुलर नमक भी डाल सकते हो। तो यहाँ पे ना ये दही हमें अच्छे से फेंट कर ले लेना है, अच्छे से दही को फेंट के हमें गाढ़ा करना है। तो जो हम दही वड़े के ऊपर दही डालते हैं ना, उसके लिए यहाँ पे ये दही हम तैयार कर रहे हैं। तो आप देख सकते हो बहुत ही मस्त तरीके से यहाँ पे मैंने ये दही फेंट लिया है। बहुत ही बढ़िया तरीके से यहाँ पे ये दही हमारा गाढ़ा भी हो चुका है। बिल्कुल इसी तरह का दही वड़े के ऊपर डालने के लिए दही लगता है। बिल्कुल परफेक्ट हमारा यहाँ पे ये दही बन गया है। अब ये फेंटा हुआ दही हम साइड में रख देते हैं। तो आप क्या करेंगे, हम वड़े तलने के बाद पानी में डालते हैं ना, वो वाला पानी तैयार कर लेते हैं। तो पानी तैयार करने में कोई मुश्किल नहीं, नॉर्मल जो भी हमारा पानी रहता है वो वाला पानी ले लेते हैं। यहाँ पे मैंने दो गिलास नॉर्मल वाला पानी लिया है। पानी में बस हमें नमक और चीनी मिलाकर रख देनी है, क्योंकि जो तले हुए वड़े उसमें डालेंगे ना तो उसमें नमक चीनी का बहुत अच्छा स्वाद आता है। तो यहाँ पे मैंने दो चम्मच चीनी डाली है और साथ में थोड़ा सा नमक डाला है, क्योंकि नमक हमने हर चीज़ में इस्तेमाल किया है। तो अब ना हमारा जो बैटर रखा था हमने दही भल्ले का, वो वाला तैयार हो चुका है। मतलब हमारे सूजी को पूरे 20 मिनट हो चुके हैं। अब 20 मिनट के बाद हम इसमें डालेंगे चुटकी भर खाने वाला सोडा, बेकिंग पाउडर सोडा जो भी है आपके पास वो आप डाल सकते हो। एक्टिवेट करने के लिए थोड़ा सा ऊपर से पानी डालेंगे और अच्छे से ये सोडा हम इस सूजी में मिक्स करके ले लेंगे। तो यहाँ पे ना आप देख सकते हो बहुत ही परफेक्ट यहाँ पे दही भल्ले का हमारा बैटर तैयार हो चुका है और दही भल्ले भी बहुत बढ़िया तरीके से बन रहे हैं, आप देखिए बिल्कुल आसानी से। तो अब इसको हम फ्राई करने के प्रोसेस में चलते हैं। तो फ्राई करने के लिए तो ना मैंने तेल पहले से ही गैस के ऊपर गरम करने के लिए रख दिया था। तो तेल गरम हुआ है कि नहीं अच्छे से हम चेक करेंगे। तो उसके लिए थोड़ा सा मैंने बैटर डाला है। बैटर डालते ही बैटर हमारा ऊपर आ चुका है, इसका मतलब हमारा तेल मस्त तरीके से गर्म हो चुका है। तो अब हम ना एक एक करके इसमें हमारे दही भल्ले डाल देते हैं। तो यहाँ पे ना हम आपको बड़े छोटे किस तरह से चाहिए आपके हिसाब से दही भल्ले दही भल्ले यहाँ पे छोड़ सकते हो। तो यहाँ पे ना मैंने पहले बैच में चार छोड़े हैं, चार पाँच बैठ रहे हैं तो मैंने चार पाँच डाल दिए हैं कढ़ाई में। आपकी कढ़ाई कितनी बड़ी है उसके हिसाब से आप फ्राई कर सकते हो। तो दही भल्ले डालने के बाद ऊपर से उसके हम थोड़ा सा ऑयल डाल देंगे और ऑयल डालने के बाद नीचे से भी हमारे दही भल्ले हल्के फ्राई होने के बाद हम उसको उलट पलट कर लेंगे। तुरंत ही हमें उसको उलट पलट नहीं करना है, नहीं तो वो फैल जाएंगे। तो इसलिए थोड़े हल्के फ्राई नीचे से होने के बाद ऊपर नीचे हमें ये दही भल्ले करने हैं। अब लो टू मीडियम गैस के ऊपर हमें इस दही भल्ले को फ्राई करना है। आप देख सकते हो बहुत ही बढ़िया तरीके से यहाँ पे ये दही भल्ले फ्राई हो चुके हैं और कलर भी कितना सुनहरा आया है और देखने में भी कितने खूबसूरत दिख रहे हैं और फूल फूल तो कितने बढ़िया रहे हैं, बहुत ही मस्त तरीके से, जैसे मार्केट से लाते हैं ना उससे भी मस्त यहाँ पे ये दही भल्ले बनकर तैयार हो चुके हैं और कितने आसान तरीके से बनाए हैं आपने देखा ही होगा। तो बाकी के भी दही भल्ले हम इसी तरह से हम तल कर ले लेते हैं। यहाँ पे हमारी पहली दही भल्ले की बैच फ्राई हो चुकी है। तो अब ये दही भल्ले हम निकाल लेते हैं और बचे हुए भी इस तरह से ही फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने सब दही भल्ले फ्राई करके ले लिए हैं। आपको अंदर से भी दिखाती हूँ एक छोटा वाला तोड़ के कि किस तरह से दही भल्ले बने। देखिए बहुत ही गुब्बारे की तरह ही ये फूल चुके हैं और अंदर से भी बहुत अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। तो ना डेढ़ कटोरी में हमारे 10-12 मीडियम साइज़ के दही भल्ले बनकर तैयार हो चुके हैं। जो हमने नमक और चीनी का पानी बनाकर रखा था ना, अब उसमें हम ये दही भल्ले डाल देते हैं। मतलब जो हमने भल्ले तैयार करके रखे हैं तल के वो वाले। तो यहाँ पे मैंने अभी बस चार ही डाले हैं। जैसे जैसे मुझे इस्तेमाल करना है इसका उस टाइम मैं इसमें भिगा दूंगी। अभी मुझे बस एक प्लेट ही दही भल्ले की तैयार करनी है, उसके हिसाब से यह मैं चार पांच दही भल्ले पानी में डाल दूंगी। बस आपको दो तीन मिनट डालना है, दो तीन मिनट में अच्छे से यहाँ पे भीग जाएंगे पानी में। तो यहाँ पे दो तीन मिनट के बाद ना हम इस दही भल्ले का पानी निकाल लेते हैं। तो आप देख सकते हो दो तीन मिनट में ही इस तरह से दही भल्ले भीग कर तैयार हो जाएंगे। अब इसमें से ना हम पानी निकाल लेते हैं। तो एक एक करके पानी में से हम दही भल्ले निकाल देंगे। तो ना यहाँ पे मुझे एक प्लेट बनानी थी दही भल्ले की, तो इसके लिए मैंने पांच पानी में से दही भल्ले पानी निचोड़ कर ले ली है। अब पानी में से दही भल्ले निकालने के बाद उसके ऊपर जो हमने फेंट के दही रखा था ना, वो वाला दही डाल देते हैं। आप देख सकते हो कितना मस्त और गाढ़ा हमारा यहाँ पे दही बन चुका है। बहुत ही मस्त तरीके से दही भल्ले के ऊपर कोट हो रहा है। इस तरह का दही ना दही भल्ले में बहुत मस्त लगता है और उसमें हमने नमक डाला है, शुगर डाली है, तो उसका टेस्ट भी बहुत मस्त आता है इसमें। तो यहाँ पे हमने दही डाल दिया है। अब बाकी की चीज़ें तो अब इसमें बाकी की चीज़ें डाल देते हैं। जैसे कि अब मैंने डाली है चुटकी भर लाल मिर्ची पाउडर, साथ में चुटकी भर चाट मसाला। अगर आपको जीरा पाउडर डालनी है तो जीरा पाउडर भी डाल सकती हो, और साथ में खट्टी मीठी इमली वाली चटनी।
और इमली वाली चटनी डालने के बाद इसके ऊपर हम डालने वाले हैं हरी वाली हमारी तीखी चटनी। जो हरी वाली तीखी चटनी है ना, उसकी रेसिपी मैंने पहले से चैनल पे डाल रखी है। अगर आपको देखना हो तो आप चैनल के, चैनल पे जाकर देख सकते हो। तो आप देख सकते हो बहुत ही मस्त यहाँ पे ये हमारे दही भल्ले दिख रहे हैं। ग्रीन चटनी भी कितनी प्यारी लग रही है। और ये ना तीखी वाली चटपटी हरी वाली चटनी, इसका स्वाद ना इस दही भल्ले में बहुत ही मस्त आता है। बिल्कुल जैसे हलवाई रहता है ना, हलवाई वाले दही भल्ले बनाते हैं, बिल्कुल उसी तरह से यहाँ पे मैंने ये दही भल्ले बनाकर तैयार की है। ऊपर से हम आलू की भुजिया डाल देते हैं थोड़ी सी और साथ में डालेंगे थोड़ी सी हरी धनिया पत्ती। तो देखिए यहाँ पे बहुत ही मस्त और चटपटे टेस्टी होली स्पेशल खाने के लिए हमारे दही भल्ले बनकर तैयार हो चुके हैं। और देख के आपको समझ आ रहा होगा तो कितने मस्त और टेस्टी यहाँ पे दही भल्ले बनकर तैयार हो चुके हैं। और देख के दही भल्ले देखते ही खाने का मन हो रहा है। आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। फिर मिलेंगे ऐसे न्यू वीडियो के साथ।